तो आज का दिन बहुत महथवपूर्ण है ग्याणवापी मामले में सुनवाइ के लिहास से क्युक्कि आपको बता दे आज सुप्रिंग कोट में भी सुनवाई है, इलाबाद हाई कोट में भी इस मामले में सुनवाई है किसी याचिका पर और इसी के साथ जिला अदालत में भी सुनवाई है आपको सिलसलेवार तरीके से हम बताएंगे मस्जिद मंदर विवाद को लेकर ASI सर्वे को लेकर जो मुस्लिम पक्षनेस के खलाफ याचिका लगाई थी इलाबाद हाई कोट में दरसर उस पर सुनवाई है तो ये बड़े खबर इस वक्त के आपको हम बता दे सबसे पहले कि ज्यानवापीद पर इलाबाद हाई कोट में सुनवाई होगी जिस ASI सर्वे की मंजूरी के आदेश पर मुस्लिम पक्षनेस के विरोध में जो याचिका लगाई थी उसी पर आज इलाबाद हाई कोट में सुनवाई होनी है यानि ASI सर्वे के आदेश को चुरौती मुस्लिम पक्ष ने दी थी जिस पर आज इलहाबाद हाई कोट में सुनवाई होगी दोपहर 12 बजे सुनवाई होगी ये बड़ी खबर सर्वे आदेश को मस्जित कमेटी ने भी चुनौती दी थी और हाई कोट में ASI सर्वे को चुनौती दी गई है अब इसी पर आज इलहाबाद हाई कोट में सुनवाई होगी है तो ये बड़ी खबर आपको इस वक्त हम बता रहे हैं ये भाई अपना खुद का सूपर मार्केट बना के महीने का 10 लाग कमा रहे हैं हाँ सिर्फ पैसे वाले नहीं आप भी कर सकते हैं फ्रीडम अप को अभी डाउनलोड कीचिए ASI सर्वे को लेकर जो मंजूरी कोट की तरफ से दी गई थी जिसमें ये कहा गया था कि आर्केलोजिकल सर्वे उफ इंडिया की टीम इस पूरिय अप्रांगन का सर्वे करेगी और जिस तरह की सबूत सामने आये थे उसी को अधार बना कर इस बात का पक्ष हिंदू पक्ष की तरफ से अदालत में रखा गया था जिस पर अदालत ने ये कहा था कि एसाई का सर्वे होना चाहिए और इसी को लेकर मुस्लिम पक्ष ने इसे इलहाबाद हाई कोट में चुनौती दी गुफरान है प्रयागराथ से मेरे सयोगी और जैपाल इस वक्त वारणसी से मेरे साथ जूड़ चुके है गुफरान सबसे पहले आपसे जानकारी आज बहुत महत्वपूर्ण दुन है क्योंकि एसाई सर्वे को जो चुनौती दी गई थी उस पर आज फैसला आना है दिखिए बिल्कुल आज की जो सुनौाई है वो बहुत महत्वपूर्ण है आज जो सुनौाई होनी है उसमें ऐसाई सर्वेक्षन का जो आदेश अप्रैल 2021 में वारानसी के जिला नयाले ने दिया था उसी आदेश को मस्जीद कमेटी और वक्त बोर्ड की तरफ से आप जनरल उन्होंने पिशली सुनौाई के दर्मियान यहाल अपनामा दाकिल करके कहा था कि एसाई अगर पूर्ड अगर अगर आदेशित करती है तो वह इस पूरे मामले की जांच के लिए उनकी जो टीम है वो सक्षम है और जांच करने के लिए तयार है इस मामले पर मु की जो सुन्वाई है बेहर आप पूर्ड हूने ओाली धो फार खरीब 12 बज़े से हुट ने लिए इस पूरे मामले की सुन्वाई का तो सिंगल बेंच यहाय कोड कि भी सुनवाई के दर्मियान कोट में मौजूद रहते वह आज मंदिर पक्ष की तरफ से अलाबाद हाई कोट में जो है पक्ष रखेंगे तो इस लिहाज से जब सुनवाई होगी तो बहुत मात्पूर्ण होगी हाला कि देखने वाली बात होगी कोड का इसक्या रूख होता लीलों को रखा जाना और करीब दाई से तीन बजे के आख पास इस पूरे मामले में कोट अपने किसी न किसी नतीजे पर पहुंचेगा या तो सुरक्षित कर सकता है फैसले को या किसी के पक्ष में आडर भी पारित कर सकता है ठीक आप बने रहेगेगा हमारे साथ गुफर ये बाते होंगी जिसको लेकर वो अपनी बात रख पाएंगे ये भाई अपना खुद का सूपर मार्केट बना के महीने का 10 लाग कमा रहे हैं हाँ सिर्फ पैसे वाले नहीं आप भी कर सकते हैं फ्रीडम अप को अभी डाउनलोड कीचिए